So hello everyone, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि stockmarket में क्या मोमेंटम वापस आ गया है, ठीक है। जो बेसिकली एक हफ्ता पहले जो इतना जो गिरावट हो रहा था, क्या अब मोमेंटम इसमें वापस आ गया है, तो वो देखते हैं आज। तो आज हम बात करेंगे मैक्रो इकोनॉमिक्स जो फैक्टर्स हैं, जो stockmarket में जो इफेक्ट करते हैं stockmarket मोमेंटम को। फॉर एग्जांपल क्रूड ऑयल हो गया हमारा, Dollar Index हो गया, ठीक है। तो ये सब देखते हैं आज हम। तो बात करते हैं, पहला जो फैक्टर है जो stockmarket को काफ़ी इन्फ्लुएंस करता है वो होता है हमारा ब्रेंट क्रूड का प्राइस, ठीक है। ब्रेंट क्रूड का प्राइस आप देखिए, ये जो हाई मारा था, ये हाई मारा था 95 डॉलर पर बैरल। उसके बाद ये करेक्ट हुआ, फिर वापस ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया। मतलब कि जो क्रूड ऑयल का जो ट्रेंड है वो अब डाउन ट्रेंड है। तो ये काफ़ी अच्छा बात है मार्केट के लिए। पहला चीज़ कि क्रूड ऑयल नीचे आ रहा है, क्रूड ऑयल नीचे आ रहा है तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आता है। अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ रहा है तो जो सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व, वो रेट नहीं बढ़ाएगी या फिर रेट कट करने के चक्कर में रहेगी अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल में रहता है तो। तो ये एक अच्छी बात है, ब्रेंट क्रूड ऑयल का नीचे होना एक बहुत अच्छी बात है। दूसरा हमारा है crude, sorry Dollar Index. Dollar Index भी ऊपर का जो काफ़ी अच्छा यहाँ दो दिन से फॉल आया, ठीक है। तो Dollar Index का, Dollar Index भी अच्छा खासा फॉल कर चुका है, तो ये भी काफ़ी अच्छा बात है Dollar Index. तीसरा है हमारा जो 10 साल का जो बॉन्ड yield है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये अगर आपको ध्यान रखना है तो 10 साल के जो बॉन्ड यील्ड्स हैं इस पे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो 10 साल के बॉन्ड यील्ड्स भी काफ़ी अच्छा नीचे आ चुके हैं। तो ये जो तीनों फैक्टर है, ठीक है, ब्रेंट क्रूड, Dollar Index और 10 साल, 10 साल का जो बॉन्ड yield है, ये तीनों कूल ऑफ हो चुके हैं, नीचे आ चुके हैं, तो मार्केट के लिए काफ़ी पॉजिटिव साइन है। दूसरा बात जो ये है वो है कि अमेरिका का जो बाज़ार है, जो नैस्डैक और डाउ जोन्स है, ये काफ़ी अच्छा रिकवर कर रहे हैं। आप देखिए, जो ये देखिए, इसका यहाँ से 26 अक्टूबर से कितना अच्छा रिकवरी है, ठीक है, नैस्डैक में, ठीक है। तो अगर नैस्डैक अच्छा करता है तो यूएस का मार्केट अगर अच्छा करता है तो इंडिया का भी करेगा। और डाउ में भी देखिए, काफ़ी देखिए काफ़ी अच्छा रैली आ चुका है। तो ओवरऑल मार्केट पॉजिटिव लग रहा है बिकॉज सारे फैक्टर हमारे फेवर में है। मतलब अमेरिका का बाजार भी ठीक कर रहा है, जो क्रूड ऑयल है, Dollar Index है और यूएस का जो 10 ईयर बॉन्ड yield है वो भी नीचे है। तो मार्केट ओवरऑल अच्छा लग रहा है, अभी मोमेंटम वापस आ रहा है मार्केट में, ठीक है। और अगर आप निफ्टी का चार्ट देखेंगे, ठीक है, तो निफ्टी भी काफ़ी अच्छा, ये जो लेवल है उन्नीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास ही क्लोज किया, तो ये भी काफ़ी अच्छा साइन है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। थैंक यू, और चैनल को पसंद लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.